दोस्तों Total solution milan में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो सिटी केबल का जो रिमोट होता है वो Remote Control के ऊपर है। तो ये देखिए रिमोट आ, कोई भी बटन काम नहीं कर रहा है, तो इसको खोल के देखना पड़ेगा। तो स्टेप बाय स्टेप, तो पहले इसका बैटरी को हम चेक करेंगे। बैटरी में कम से कम 1.3 वोल्ट रहना चाहिए, नहीं तो सही से काम नहीं करेगा। और इसका जो रहता है 1.5 वोल्ट तो रहता है इस बैटरी में। तो दोस्तों इस रिमोट में ज़्यादातर क्या प्रॉब्लम आता है, इसका जो I L E D रहता है उसका ही फॉइल उखड़ जाता है। जितना भी रिमोट होता है हाथ से गिर जाता है या बच्चा लोग आ, मतलब आ, उसको हिला देता है। आ, तो ज़्यादातर ये जो I L E D होता है इसका ही जो फॉइल है बोर्ड से उखड़ जाता है। तो अब जाके दोस्तों एक भी बटन काम नहीं करेगा। तो चलिए इसको खोल के देख लेते इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आया है। उसके बाद और एक रिमोट है दोस्तों जो कि टूटा फूटा है एकदम बिल्कुल, उसको भी हम रिपेयर करेंगे। तो ये देखिए इसको खोल लिया है, इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं है। ये देखिए I L E D जो है वो हल्का सा हिल रहा है। ये देखिए इसका जो दोनों फॉइल ही उखड़ गया है दोस्तों नीचे से, तो ऊपर से पता नहीं चलेगा। तो हमको क्या करना पड़ेगा, साइड में जितना भी फॉइल है दोस्तों वहाँ से हमको थोड़ा घिस के नया जो फॉइल है उसको निकालना पड़ेगा। ऊपर हम घिस देंगे अच्छे से शोल्डर को पकड़ सके। उसके बाद दोनों साइड में ही हम आ, इसको सोल्ड कर देंगे तो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों ज़्यादातर मैंने देखा है I L E D को ख़राब तो नहीं होता है दोस्तों, इसका मतलब फॉइल ही उखड़ जाता है। तो कैसे होता है एक ही चीज़ बार बार रिमोट में, ये हमको पता अभी तक ठीक से लगा नहीं। तो अंदाज़ा हाथ से बार बार गिर जाता है या कोई उसको पकड़ के हिला देता है या प्रेशर करता है अंदर के तरफ, आ, तब जाके ऐसा हो सकता है। और एक कारण हो सकता है अगर रिमोट का बटन आ, कोई जोर जोर से दबा दबाता है, जैसे कि वन टू थ्री या स्पीकर वाला या पावर वाला, तब जाके बोर्ड में थोड़ा सा प्रेशर पड़ता है और I L E D तो जगह से हिल नहीं सकता है, तो ज़्यादा प्रेशर होता है तो बोर्ड का फॉइल जो है उखड़ के I L E D के साथ उखड़ जाता है दोस्तों। तो ये एक कारण हो सकता है। तो रिमोट को दोस्तों आहिस्ता आहिस्ता दबाओ, ज़्यादा प्रेशर मत करो, नहीं तो ऐसे दिक्कत आ सकता है। तो ये देखिए इसको हम सेट कर दिया है। तो दोस्तों नया जो टेक्नीशियन है उन लोगों के लिए बिल्कुल आ, सही वीडियो है जानकारी के लिए कि एक रिमोट के अंदर क्या प्रॉब्लम हो सकता है, तो उसको कैसे हम रिपेयर करें।
क्योंकि जानकारी रहने के बाद भी बहुत सारा टेक्नीशियन मामूली से मामूली काम भी कर नहीं पाता है। मेरे पास बिल्कुल आता है बहुत सारा प्रोडक्ट, रिमोट भी आता है। कल एक ब्लूटूथ बॉक्स आता है छोटा वाला, तो उसके अंदर भी मतलब एक सोल्डरिंग भी सही से करना नहीं आता है। मतलब सोल्डर करेगा उसमें भी इतना खुरदुरा हो गया सोल्डर, मतलब एक सोल्डर कैसे सोल्डर को बिगल के सोल्डर किया जाता है दोस्तों, ये भी बहुत टेक्नीशियन को पता नहीं है दोस्तों, क्योंकि वो लोग थोड़ा सा ज़्यादा जानकारी रखता है, इसीलिए उसमें पेस्ट ही नहीं लगाता है सोल्डर में। तो सोल्डर ज़्यादा हीट से सूख जाता है, उसमें सुंदर सा सोल्डर नहीं होता है, ये उन लोगों को पता भी है, लेकिन फिर भी ऐसा ही काम करता है। तो ये देखिए इसमें काम करता है, बिल्कुल छोड़ देता है, अब फिर से करता है। तो इसमें दोस्तों प्रॉब्लम है मॉइस्चर का, जंग आ गया, रास पड़ गया है। देखिए इसका स्प्रिंग सही है, लेकिन पहले वाला जो बैटरी है, बैटरी था उसका एसिड निकल गया था, उसके बाद ही इसमें ये देखिए स्प्रिंग सही है, लेकिन इसके ऊपर में रस्ट आ गया है। तो आईसीआई थिनर ऐसा थिनर है दोस्तों इन कामों के लिए। ये देखिए आप इसको ऐसे थिनर लगा के थोड़ा सा पत्थर से घिस दो तो एकदम चकाचक नया जैसा हो जाता है। इसका काम बहुत ही अच्छा है दोस्तों, हम बहुत दिन से इसको यूज़ करते हैं। देखिए इसका स्प्रिंग को एकदम नया जैसा चकाचक बन गया। तो इसको हमको चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगर स्प्रिंग का जो कंडीशन ख़राब रहता है तो उसमें चेंज करना पड़ेगा, दूसरा रिमोट से उठा के आप चेंज कर सकते हो, या दूसरा कोई स्प्रिंग अगर आपके पास टेक्निक हो तो उसको लगा सकते हो दोस्तों। तो मैं बहुत सारा स्प्रिंग लगाया हूँ, किसी का भी स्प्रिंग हो दोस्तों, आपको थोड़ा सा नॉलेज होने से किसी भी रिमोट में आप लगा सकते हो। वो लगाने का बहुत सारा टेक्निक है। ये देखिए जैसे कि इस स्प्रिंग को हम पीछे से ही लगा दिया हूँ, अंदर में लगाने की आ, मतलब अंदर से सोल्डर करने की ज़रूरत नहीं पड़ा, पिछले हिस्से से हमने सोल्डर कर दिया है। तो दोस्तों इस रिमोट का जो दोनों टुकड़ा है दोस्तों, ये दोनों टुकड़ों को हमको जोड़ना है। तो हम फेविक्विक का जो है सहारा लेंगे, तो इसको ऐसे फिक्स्ड करेंगे कि इस टूटा फूटा टुकड़ा से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ये नया जैसा ही काम करेगा। तो ये देखिए ऊपर वाला हिस्से में थोड़ा सा हम फेविक्विक लगा देंगे।
उसके बाद इसको घुमा के अंदर के साइड में भी थोड़ा सा हमको फेविक्विक देना पड़ेगा, इसको टिका के रखना पड़ेगा जब तक ना इसको हम पूरा सेट कर ले। तो ये देखिए अंदर भी हम इसमें थोड़ा सा फेविक्विक हम डालेंगे। तो ये देखिए डाल दिया है। अभी पूरा बॉडी हम सेट करेंगे तो ऊपर पार्ट के साथ नीचे के पार्ट जो है वो फेविक्विक से जोड़ देंगे, तो अब जाके ये नहीं खुलेगा। तो अभी जो है ऐसे रहेगा तो प्रेशर बनने से टूटने की चांसेस रहेगा, लेकिन अगर दोनों पार्ट को एक साथ आप जोड़ देते हो तो कभी भी नहीं खुलेगा दोस्तों, एकदम मजबूती से टिका रहेगा। तो ये देखिए ऊपर वाला जो ढक्कन है उसको हम लगा देते हैं। तो दोस्तों नया जो टेक्नीशियन है जो remote Repair करना चाहता है उन लोगों के लिए बहुत ही आ, मतलब हेल्पफुल वीडियो होगा, क्योंकि ज़्यादातर टूटा फूटा रिमोट ही आता है, आ, जिंदा रिमोट आ, कम ही आता है दोस्तों। ज़्यादातर जो है टूटा फूटा भंगा जो भी रहता है दोस्तों वो ज़्यादातर ऐसे ही आता है, क्योंकि हर घर में जो जो है छोटा छोटा बच्चा रह, लोग रहता है तो वो लोग रिमोट को फेंकता रहता है, तो हर हर वक्त फेंकता रहता है। तो नया रिमोट लेने से कोई मतलब ले सकते हो, लेकिन हर टाइम नया रिमोट मिलता नहीं है दोस्तों। तो तब जाके क्या करोगे, हर जगह में नहीं मिलता है तो लेने के लिए बाज़ार जाना पड़ेगा। तो आप आ, ऐसे जो है छोटा मोटा काम जो है आ, करके इसको जोड़ सकते हो, जोड़ के काम चलाने के लिए यूज़ कर सकते हो दोस्तों। तो ये बिल्कुल सही है, इसका बॉडी से फट गया है और स्प्रिंग में जंग आ गया है, तो स्प्रिंग को हमने ठीक कर दिया। अभी बॉडी पार्ट को भी हम ऐसे जोड़ दिया, ये नया जैसे काम करेगा दोस्तों। देखिए अभी इसमें बैटरी डाल के हम दिखाते हैं, जो कि प्रॉब्लम था पहले, कभी-कभी कोई बटन दबाने से काम नहीं कर रहा है, कभी-कभी काम कर रहा है, तो उसका जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल देखिए ये बिल्कुल सही हो गया। और ऊपर पार्ट के साथ नीचे के पार्ट हमने फेविक्विक से जोड़ दिया है, अभी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, ये जुड़ा रहेगा, एकदम मजबूत हो गया। देखिए हर एक बटन जो है काम कर रहा है। तो okay, thank you watching my video.